नमस्कार, मैं आपके साथ अब्दुल करीम और आप देख रहे हैं 4PM न्यूज। कितने भी कर्मकांड कर लो, लेकिन सत्ता आते ही सब धुल जाएंगे और सब पाप धुल भी रहे हैं। लेकिन बेचारे विपक्ष के नेताओं से जरा एक बार कोई उनका हाल तो जाकर पूछे। हर रोज न जाने कितने नेताओं को ईडी, सीबीआई जैसी तमाम जांच एजेंसियों का सामना करना पड़ता है। जेल तो मानो सिर्फ विपक्ष के लिए ही बना है और बेल शब्द सत्ता पक्ष के लिए। जी हां, पुरानी फाइलें और पुराने केसेस विपक्ष के नेताओं के लिए खुलते हैं और उस पर कार्रवाई भी होती है, लेकिन सत्ता पक्ष के नेताओं के पुराने केस खुलते तो हैं, लेकिन ठंडे बस्ते में चले जाते हैं। सत्ता की हनक कहा जाए तो कोई गलत नहीं होगा। दरअसल मामला यह है कि योगी सरकार के मंत्री और निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर संजय निषाद को इलाहाबाद हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। जी हां, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजय निषाद पर गोरखपुर में रेलवे ट्रैक जाम करने के आरोप में चल रहे आपराधिक केस को वापस लेने की प्रदेश सरकार की अर्जी को स्वीकार कर लिया है। अब जब साहब सरकार में मंत्री हैं तो केस तो वापस होगा ही होगा। कोई विपक्ष के नेता या आजम खान फैमिली थोड़ी है जो हर रोज जेल का दीदार करने पहुंच जाते हैं। पूरा मामला भी विस्तार से आपको बताते हैं। दरअसल 8 जून 2015 को आरपीएफ थाना गोरखपुर में दर्ज मामले में आरोप लगाया गया कि निषाद एकता परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर संजय निषाद ने तमाम कार्यकर्ताओं के साथ 7 जून 2015 को रेलवे ट्रैक पर विरोध प्रदर्शन किया था, जिससे नाघर सहजनवा रेलवे ट्रैक का यातायात प्रभावित हुआ था और जिसके बाद से संजय निषाद पर केस चल रहा था। लेकिन सरकार ने 7 अगस्त 2023 को केस वापस लेने का फैसला लिया। लोक अभियोजक ने धारा 321 में केस वापसी की अर्जी दी। मजिस्ट्रेट ने यह कहते हुए अर्जी खारिज कर दी कि हाईकोर्ट से इसकी अनुमति नहीं ली गई है और अब केस पर अंतिम बहस होनी है। शासकीय अधिवक्ता ने कहा कि हाईकोर्ट से 21 मार्च और 23 को केस वापसी की अनुमति ली गई है। इसके बाद लोक अभियोजक ने फैसला लिया और नियमानुसार अर्जी दाखिल की। कहा गया कि मजिस्ट्रेट ने इस तथ्य और कानून की अनदेखी की है, इसलिए मजिस्ट्रेट का आदेश निरस्त किया जाए। और यह भी कहा गया कि सरकार किसी भी स्तर पर केस वापसी का फैसला ले सकती है। कोर्ट ने लोक अभियोजक के फैसले को विधि सम्मत माना और कहा कि मजिस्ट्रेट का आदेश तथ्य व कानून के विपरीत होने के कारण अवैध है। तो संजय निषाद को इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से यह एक बड़ी राहत मिली है, जिससे संजय निषाद अब चैन की नींद सो पाएंगे। वैसे चैन की नींद तो साहब को सोना ही था, क्योंकि साहब सरकार में मंत्री जो है और एक समाज का वोट बैंक भी साहब के पास है, तो सरकार लोकसभा चुनाव से पहले कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहती जिससे एक तबका नाराज हो जाए और वोट बैंक लोकसभा चुनाव से पहले बिखर जाए। वैसे ये फैसला इलाहाबाद हाईकोर्ट का है, लेकिन सरकार ने केस को वापस लेने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ा। अब थोड़ा आपको पीछे ले चलते हैं और याद दिलाते हैं इसी केस से एक और मिलता जुलता केस। बस फर्क सिर्फ इतना है कि जो केस याद दिलाने जा रहा हूं ना, वो विपक्ष के नेता का है और यह था सत्ता पक्ष के मंत्री जी का। दरअसल आपको याद होगा साल 2008 के एक केस में अब्दुल्ला आजम को 2 साल की सजा सुनाई गई थी। उन पर आरोप था कि वो अपने पिता आजम खान के साथ एक धरने में शामिल हुए थे, लेकिन उस वक्त अब्दुल्ला आजम सिर्फ 15 साल के थे। जी हाँ, 2008 में जब धरने पर गए थे उस वक्त अब्दुल्ला आजम की जो उम्र थी ना, वो महज 15 साल की थी। और सरकार थी बसपा की, mayawati जी मुख्यमंत्री थी। आरोप था कि आजम खान अब्दुल्ला आजम ने तमाम कार्यकर्ताओं के साथ बेवजह धरना देकर जनता और मशीनरी को परेशान किया। इस मामले में आजम खान को भी 2 साल की सजा सुनाई गई थी। अब्दुल्ला का कहना था कि 2008 में यह केस दर्ज किया गया था, उस समय वो केवल 15 साल के थे। और इसी तरह न जाने कितने विपक्ष के नेताओं ने जेल का मजा चखा है और कुछ अभी भी चख रहे हैं और कुछ को चखना बाकी भी है, शायद वो भी जल्द चखे हैं। वैसे बीजेपी सरकार अपने ज्यादातर नेताओं को एक के बाद एक राहत दे रही है। प्रदेश में आपको याद होगा जब बीजेपी की सरकार बनी थी तब पार्टी के तमाम नेताओं ने जोर शोर से यह मांग उठाई थी कि उनके ऊपर दर्ज तमाम मुकदमों को वापस लिया जाए और सरकार ने उस पर काम भी किया। जी हां, और मजा तो सहयोगी दलों के नेताओं को भी मिला। जैसे आप संजय निषाद को ही देख लीजिए कि उन्होंने रेलवे ट्रैक पर अपने कार्यकर्ताओं के साथ धरना किया, धरना दिया तमाम लोगों के साथ, ट्रैक को जाम किया। अब आप जरा सोच कर देखिए साथियों कि अगर संजय निषाद जो कि बीजेपी के सहयोगी दल हैं और कैबिनेट मंत्री भी है मौजूदा समय में, अगर उनकी जगह विपक्ष का कोई और नेता होता जो इस टाइम सरकार के साथ नहीं होता, तो क्या वो उसको सरकार माफ करती? बिल्कुल भी माफ ना करती। आपके सामने तमाम मिसालें हैं दोस्तों, एक के बाद एक विपक्ष के कई नेताओं का नाम उठाकर देख लीजिए, उनके हालात इस वक्त क्या हैं।
और कुछ जो अभी मुस्कुरा रहे हैं, कुछ जो अभी शांत बैठे हुए हैं, शायद उन पर भी कल को मुसीबत आ जाए, ऐसा कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन जिस तरह से बीजेपी अपने नेताओं के केस को वापस ले रही है, अपने सहयोगी दलों के नेताओं के केस को वापस ले रही है, यह सिलसिला 2017 से ही चालू हो गया था, कोई अब नहीं है। जी हां, सिलसिला 2017 में जब प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनी तब से शुरू हो गया था कि जिन जिन बीजेपी नेताओं के ऊपर केस थे उनके केसेस को वापस लिया गया। और अब जब संजय निषाद बीजेपी के साथ है, कैबिनेट मंत्री हैं, तो 2015 में जो उन्होंने कार्यकर्ताओं के साथ रेलवे ट्रैक जाम किया था, उनके ऊपर जो आ, मामला चल रहा था उसको अब वापस ले लिया गया है और एक बड़ी राहत संजय निषाद को मिली है। तो साहब अब चैन की नींद जरूर सोएंगे। ऐसी तमाम वीडियोस को देखने के लिए आप देखते रहिए 4PM न्यूज। और अगर आपने 4PM न्यूज को Subscribe नहीं किया है तो Facebook पर फॉलो कीजिए और YouTube पर हमारे चैनल को आप Subscribe जरूर कीजिए। धन्यवाद आपका।